Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो आज हमारा, जैसा कि आप सभी ने कल मैसेज किया था कि बीच बीच में टेस्ट लेना भी ज़रूरी है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का, तो आज हम कर रहे हैं CTET जनवरी 2021 का जो ऑफलाइन पेपर था उस समय का, और बहुत अच्छा ये क्वेश्चन पेपर है, आप इसको ज़रूर करें मेरे साथ। एंड कोशिश करेंगे कि हम 35-40 क्वेश्चंस करें। लास्ट में मैं आपको बता दूंगी टोटल कितने क्वेश्चंस हैं, आप मुझे अपना मार्क्स ज़रूर बताएं। एंड अब जो है आपको पता ही है कि मोस्टली चीज़ें हमारी ख़त्म हो चुकी हैं, बस पॉलिटी ही बाकी है। ज्योग्राफी पूरा कंप्लीट हो चुका है, हिस्ट्री भी कंप्लीट हो चुका है, बस हिस्ट्री का आधा पार्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा कल। एंड आपका जो पॉलिटी है वो भी क्लास 8 तक। तो इस तरीके से अब आपके पास पूरा कंटेंट आ चुका है। तो अब क्वेश्चन पेपर जब आप सॉल्व करेंगे ना तो आपको मज़ा भी आएगा, साथ में आपको पता चलेगा कि येस ये यहाँ से पूछा गया था, एंड आप उसका रिवीजन कर लेंगे। तो ये सही तरीका है स्कोर बढ़ाने का। यकीन मानिए अब हर दिन आपको मेरे साथ प्रैक्टिस करना है। हर दिन मैं अब सोच रही हूँ कि प्रैक्टिस जरूर कराऊँ, क्योंकि हिस्ट्री हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो सुबह हम 12 बजे पॉलिटी करेंगे एंड 2 बजे पीवाईक्यूज़ करेंगे। आप मुझे बताना अगर आपको ये आइडिया अच्छा लग रहा हो या फिर आप उसमें कुछ इंप्रूवमेंट चाहते हैं तो वो भी मुझे बता देना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सब बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हो, दिल से शुक्रिया। चलिए स्टार्ट करते हैं। एंड चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि अब आपको हर दिन जो है कुछ ना कुछ हमारे चैनल से टैग वर्ड्स, क्योंकि आप जानते हो टैग वर्ड हो गया, किस तरीके से पैसे सॉल्व करना है, कुछ ट्रिक्स, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताती रहूँगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये पेपर जो है भले से आया हो जनवरी 2021 में, क्योंकि उसमें आपको पता है ऑफलाइन पेपर होता था, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं एंड प्योर एनसीईआरटी का है, एनसीईआरटी से बाहर एक क्वेश्चन भी इसमें नहीं है। देखिए ये जैसा कि इधर इंग्लिश इधर हिंदी, इसी तरीके का आपका क्वेश्चन पेपर आपको एग्जामिनेशन में भी मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर बात किया जा रहा है ऑटम सीजन का, कि जो ऑटम सीजन होते हैं ना भारत में, उसमें ए बी और सी जो कथन दिया गया है इस पर विचार करें। मतलब आपको ऑटम सीजन से रिलेटेड फैक्ट पता होना चाहिए। जैसे कि इसको हम, जिसे हम शरद ऋतु बोलते हैं, इस मौसम को दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से भी जाना जाता है। और इस मौसम में पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर के अरब सागर से स्थल की ओर बहती है और यह मौसम मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है। तो क्या ये तीनों स्टेटमेंट सही है? तो जी नहीं, ये तीनों के तीनों गलत हैं। ठीक है, ऑटम सीजन के बारे में ये तीनों स्टेटमेंट गलत है। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर 4। और हाँ, जैसे कि कुछ लोग, एक दो लोग कमेंट करते हैं कि पूरा एकदम ही डिटेल में बताइए, तो देखिए इसके लिए हमने ऑलरेडी कॉन्सेप्ट पूरा पढ़ लिया है, नहीं तो पढ़ाने का मतलब क्या? आप सोचो एनसीईआरटी का एक एक चैप्टर मैंने आपको डिटेल में क्यों पढ़ाया, ताकि हम पीवाईक्यूज करें तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर सकें। तो ऑलरेडी चीज़ें मैंने वहाँ पे समझाई हुई हैं, यहाँ पर भी जो मुझे लगता है कि समझाना चाहिए, जैसे कि अब ये फैक्ट है, इसमें मैं क्या समझाऊँ, ये तो याद करने वाला है ना, पैडागॉजी में समझाने वाला है तो उसमें मैं समझा दूंगी। क्योंकि कुछ लोग बोल रहे थे कि रीड करना है तो हम खुद भी कर सकते हैं। अच्छी बात है, अगर आप खुद कर ले रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, आप खुद से करिए। बट एनसीईआरटी में मुझे नहीं लगता है कि ये फैक्ट वाली चीज़ें में समझाना होता है, पैडागॉजी में समझाना होता है कि क्यों ये ऐसा क्यों हुआ, ठीक है।
अब ये देखो इसमें क्या समझाऊं कि निम्न में से कौन सी नदियां सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करती है। अब ये तो आपको याद करना होगा ना कि गंगा और ब्रह्मपुत्र जो है वो डेल्टा का निर्माण करती हैं, सुंदरबन डेल्टा का। तो इसका नंबर पहला, इसका जो है पहला हो जाएगा। जो क्वेश्चन आपको ना आए आप उसे अपने कॉपी में जरूर नोट करें। अब जैसे ये देखिए, ये मैंने जब आपको एटमॉस्फेयर वाला जो पढ़ाया था एनसीईआरटी में, तो हमने डिटेल में पढ़ा था वहाँ पे कि जो मीजोस्फीयर होता है, आपको पता है कि सबसे पहले आपका ट्रोपोस्फीयर होगा, then stratosphere. और ट्रोपोस्फीयर आपको पता है सबसे पहला लेयर होता है और जिसमें मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं। स्ट्रेटोस्फीयर मतलब जिसे हम समताप मंडल बोलते हैं, इसमें प्लेन वगैरह जो है इसी में फ्लाई होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मौसम संबंधी घटनाएं नहीं होती हैं एंड ओजोन लेयर भी इसी में होता है। यहाँ वहाँ पे मैंने आपको बताया था मीजोस्फीयर जिसे हम मध्य मंडल बोलते हैं, इसमें क्या होता है कि जो मीटरॉइड्स होते हैं ना, इस परत में आने पे ही जल जाते हैं, मतलब उल्का पिंड। और इसका क्या होता है ना, जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे, मतलब बढ़ती ऊंचाई के साथ साथ इसका तापमान घटता है। तो ये हमारा हो गया मध्यमंडल बस। तो वहाँ पे बहुत सारे और पॉइंट मैंने बताए हैं, आप उसे भी नोट करना। मीजोस्फीयर हमने ये भी पढ़ा था, इंसोलेशन किसके साथ एसोसिएटेड होता है, जो आतपन होता है उसका संबंध क्या है बताइए। बहुत ही आसान है, सूर्य ऊर्जा के साथ, सोलर एनर्जी। तो ये तो आपको समझाया नहीं जा सकता, ये तो याद ही करना होगा। ये भी हमने डिटेल में पढ़ा हुआ था कि आ, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पेपर था। ये matching match of the following, जिसमें आपको मैच करना है, जैसे कि शंकुधारी वन हो गया, भूमध्य सागरी वनस्पति, उष्णकटिबंधी, शीतोष्ण। अब कभी कभी ऐसा होगा कि एग्जाम में ना आप कंफ्यूज हो जाएंगे, आप भूल जाएंगे सार कुछ चीज़ें इसमें से। तो मैं आपको बोलूँगी ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें सब याद रखें, अगर आपको एक दो भी याद रह रहा है तुरंत एलिमिनेशन मेथड का यूज़ करें। और यहाँ पर टाइम बचाना चाहिए एलिमिनेशन मेथड से, एक भी आ रहा है आपका आंसर निकल जाएगा। देखिए जैसे जैसे आपको इतना तो पता होगा कि जो कोनीफेरस जो फॉरेस्ट होता है, जिसे हम शंकुधारी वन बोलते हैं, वो क्या होते हैं, वो जो नरम कास्ट वाले, जिसको हम सॉफ्ट वुड एवरग्रीन ट्रीज बोलते हैं, उससे होगा। तो आप इसके साथ इसे मिलान कीजिए और देखिए एक का तीसरा कहाँ कहाँ पर नहीं है, then उसको ख़त्म कर दीजिए। जैसे कि ये गया, ये भी गया। अब आपके पास दो ऑप्शन है, तो चलिए अब हमारे लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा, क्योंकि अगर आप मान लीजिए अगर आप एक भी एलिमिनेशन नहीं कर रहे हैं then आपको काफ़ी इसमें कंफ्यूजन होगा। तो मान लो मेरे पास दो आ गया, अब मैं क्या करूंगी, देखूंगी। जैसे कि मुझे ये पता है कि जो भूमध्य सागरीय वनस्पति होती है वो क्या है, वो है west and south west margin of the continents, मतलब वो महाद्वीपों यहाँ पर होता है ना कि महाद्वीपों का पश्चिमी एवं दक्षिणी पश्चिमी किनारे पे, तो ये हो जाएगा मेरा बी का चौथा। अब मैं दोबारा से देखूंगी तो देखो आ गया आंसर दूसरा, बी का चौथा यहीं पे है। इस तरीके से आपको करना है। अब आराम से आपका हो गया कि सी का क्या होगा, उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन होता है वो हो जाएगा हमारा हार्डवुड ट्रीज, ठीक है। और शीतोष्ण वाला वही हो जाएगा महाद्वीपों का पूर्वी किनारा, पहले से हो जाएगा।
इसका राइट आंसर दूसरा होगा। तो आपको इसी तरीके से एलिमिनेशन मेथड का यूज करना है। अब वहां पे ये मत करना कि फिर सब मिलाने लगो, नहीं, एलिमिनेशन मेथड में आपका एक आंसर निकला, तुरंत गोले बनाइए, आगे जाइए, क्योंकि एसएसटी में बहुत ज़्यादा आपको टाइम देना पड़ेगा, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आएंगे, एक ही नहीं आने वाला है, ठीक है। अब ये देखिए, अब ये बताओ सहारा रेगिस्तान से रिलेटेड मैंने वहीं पे आपको बताया था कि ये क्वेश्चन हर बार पूछा हुआ है। और सहारा रेगिस्तान जो है आपको पता होना चाहिए कि एक समय पे वो काफ़ी हरा भरा मैदान था। और दूसरा इसमें लिखा हुआ है कि सहारा की गुफाओं से प्राप्त चित्र नदियां, मगर, हाथी, शेर, पशु तथा बकरियां दर्शाते हैं। तो जी हाँ, और ये दोनों की दोनों बातें सही हैं। तो हम जाएंगे किसके साथ, ए और बी दोनों सही हैं, तीसरे के साथ, ठीक है। तो आपको ऐसे इस तरह सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। डॉल्फिन के बारे में भी हमने पढ़ा था कि आपको पता है कि पानी की शुद्धता को पता लगा, जहाँ जिस जल में, जिस नदी में जहाँ पर भी डॉल्फिन होती है तो हमें पता चल जाता है कि पानी शुद्ध है। ये मैंने वहाँ पर भी आपको बताया है। तो डॉल्फिन के बारे में कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि ये ब्रह्मा गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के जो फ्रेश वाटर होता है उसमें अलवण जल में डॉल्फिन पाई जाती है। Dolphins are found in the fresh water of the river Ganga and Brahmaputra, ठीक है। और डॉल्फिन आपको पता ही है कहाँ पर है, sanctuary is located in the state of Bihar. Dolphin अभ्यारण्य कहाँ पे है, बिहार राज्य में है। और ऑब्वियस ही बात है जब ये फ्रेश वाटर में पाया जाएगा तो इसकी उपस्थिति से हमें हमें जल की शुद्धता का पता चल जाएगा। तो तीनों बात तीनों बातें सही है, A B C all are correct, ठीक है। ये काफ़ी आसान सा है। और डॉल्फिन वाला तो क्वेश्चन मुझे ऐसा लगता है ईवीएस में भी पूछा गया है। बायोगैस अनिवार्य रूप से किसका मिश्रण है, हमने वहां पे पढ़ा था ना बायोगैस वाला कि मीथेन एंड कार्बन डाइऑक्साइड, ये तो आपको रट लेना है बायोगैस वाला, मीथेन एंड कार्बन डाइऑक्साइड ये इसका मिश्रण है, ठीक है, C H four plus C O two, तो ये आपको याद रखना है, पहला हो जाएगा। चलिए अब रिसोर्सेज के बारे में कुछ कथन दिए गए हैं जिसमें आपको बताना है कौन सा सही है। सबसे पहले कि सभी रिसोर्सेज का मैंने बताया था, आर्थिक, यहाँ पे लिखा है सभी का जो है इकोनॉमिक वैल्यू होता है, जी नहीं, सभी का नहीं होता है। और आपने सब इसमें ना क्या किया, इसने सभी को मेंशन कर दिया, तो ऐसे टाइप के आंसर सही नहीं होते हैं। दूसरा इसमें लिखा हुआ है कि समय और प्रौद्योगिकी दो महत्वपूर्ण कारक है जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं। जी हाँ, टाइम एंड टेक्नोलॉजी आज के समय में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं, ये इसको पदार्थों को क्या करते हैं, संसाधन में, रिसोर्सेज में कन्वर्ट कर देते हैं। तो बी तो हमारा सही है बट ये गलत है, हम पहले के साथ जाएंगे। फोर्टी देखिए, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत के समूह की पहचान करो, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, ये भी किया हुआ है, बताइए। तो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, ऑयल हो गया हमारा, खनिज तेल हो गया हमारा, नेचुरल गैस हो गया हमारा, फायरवुड हो गया, ठीक है, ये हमारा कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी में आता है पहला।
फिर से देखो, मैंने आपको बोला है ना मैच ऑफ द फॉलोइंग वाले बहुत क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि प्राकृतिक संसाधनों के प्रकार को आपको उसके, उससे मैच करना है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है level of development, origin, distribution, stock, और यहाँ पर लिखा हुआ है actual potential, biotic and abiotic, मतलब किसको बायोटिक बोलेंगे किसको एबायोटिक। फिर यहाँ पर देखो ubiquitous and localised, renewable energy, renewable and non renewable, तो आपको इसे मैच करना है। तो वहाँ पे भी आपको क्या करना है, एलिमिनेशन मेथड का यूज करना है। तो चलो करते हैं। अ, इसमें देखिए जो हमारा level of development and use है, ये एक्चुअल एंड पोटेंशियल होगा, तो ए का तो पहला हो जाएगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पे ए का पहला ना हो उसे हम काट देते हैं, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, ये भी नहीं। देखा आपने, एलिमिनेशन मेथड से आपके सारे आंसर आ जाएंगे। और उसके बाद से आपका जो उद्गम है यहाँ पर लिखा हुआ है बायोटिक एंड एबायोटिक, डिस्ट्रीब्यूशन सर्वव्यापक होता है, और भंडारण, भंडार जो होता है वो नवीकरणीय और अनवीकरणीय। तो 41 का हो जाएगा आपका पहला। ये रिसोर्स जो है ना उस क्लासिफिकेशन बेसिस है, ये आपका जो है वर्गीकरण का आधार है और ये आपके संसाधन के प्रकार हैं, तो इसको मैच करना था। चलिए, लगभग 12,000 साल पहले भारत में कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान बनने लगे। और बी लिखा हुआ है कि हिरन, बारहसिंगा, बकरी, भेड़ और मवेशी जैसे जानवरों की संख्या बढ़ी। तो बताइए दोनों में से क्या सही है? बात दोनों की सही है, बट ये कारण नहीं है बी का कि गर्मी बढ़ने के कारण इन जानवरों की संख्या बढ़ी, ठीक है। स्टेटमेंट तो दोनों सही है कि कई क्षेत्रों में गर्मी बढ़ने के कारण घास वाले मैदान जो है वो बनने लगे थे, और ये भी बात संख्या है, ये भी बात सही है कि मवेशियों की संख्या बढ़ी थी, बट इसकी वजह से नहीं बढ़ी थी ना, ये रीज़न गलत दिया हुआ है। तो हम जाएंगे किसके साथ, इसके साथ। ए और बी दोनों सही हैं, बट ये इसका कारण बी नहीं है। चलिए अब हम पढ़ते हैं साइट्स के बारे में। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन भी पूछा हुआ है उसी से, जो पूरा स्थल है साइट, उसके बारे में कौन सा सही है। तो चलिए देख लेते हैं। वह स्थान जहाँ वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं क्या उसे बोलते हैं? ये केवल जमीन के ऊपर ही पाए जाते हैं, ये केवल जमीन के अंदर ही पाए जाते हैं, और ये समुद्र और नदी के तल में कभी नहीं पाए जाते हैं। ये तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा है और बहुत आसान। जहाँ पर भी ये ओनली आ जाता है ना, केवल, वो स्टेट, वो आंसर जो है काफ़ी हद तक वो सही नहीं होता है। अब बताओ साइट्स क्या केवल ज़मीन पे ही पाए जाएंगे, क्या केवल ज़मीन के अंदर ही पाए जाएंगे? खत्म हो गया। और ये तो एकदम से कॉन्ट्राडिक्ट लिख दिया है कि ये समुद्र और नदी के तल में कभी नहीं पाए जाते हैं, तो ये भी खत्म। इसमें तो जिसे नहीं भी आएगा वो भी आराम से कर लेगा, तो इसका पहला हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, हम साइट्स किसे बोलते हैं? जो स्थान जहाँ पे वस्तुओं के आपको कुछ अवशेष मिले, ठीक है, तो उसको बोलते हैं। तो ये हमारा हो जाएगा पहला, ए ओनली। ओके, चलिए अब हड़प्पा के बारे में हमने काफ़ी पहले पढ़ा था हिस्ट्री में। तो <clears throat> हड़प्पा सभ्यता के लोग क्या बनाते थे, ये क्वेश्चन है। पत्थर की मुहर, पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र, लोहे से बनी तकलियां, सोने से बने बर्तन। अब जिसने पढ़ा होगा वही कर पाएगा, बाकी लोग तुक्का लगाएंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि आप स्टेटमेंट देख सकते हैं किस तरीके का बनाया हुआ है। तो ये हो जाएगा ए तथा डी, पत्थर की मुहर और सोने से बने बर्तन। लोहे का उस समय नहीं था, हड़प्पा सभ्यता के लोग नहीं बनाते थे लोहे से बनी तकलियां, ना ही पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र। तो option number two, A and D only. Forty five में देखिए, एक महापाषाण कब्र में दो कंकालों के अवशेष थे। इन दोनों में से महिला के कंकाल का अनुमान लगाने हेतु क्या देखना देखना होगा कि ये महिला का है। हड्डियों की संरचना, कंकालों के साथ मिले आभूषण, कंकालों के आकार, कंकालों के साथ मिले खाना पकाने के बर्तन। ये भी हमने किया हुआ है काफ़ी डिटेल में। बताइए, देखिए केवल आप हड्डियों की संरचना से ही जो है बता सकते हैं, और इसमें वहाँ पर हमने डिटेल में पढ़ा था कि जो लोअर बॉडी होती है उससे जो है पहचान किया जा सकता है कि ये महिला का है कि पुरुष का है। बट आप आभूषण से नहीं कर सकते हो क्योंकि उस समय पुरुष भी आभूषण पहनते थे। ना ही हम आकार से कर सकते हैं, ना ही खाना पकाने के बर्तन से। जो जो स्ट्रक्चर है ना बोन का, बोन स्ट्रक्चर, क्योंकि वो मेल फीमेल का अलग अलग होगा, ठीक है। लोअर ऑफ the body से आप आराम से जो है पहचान सकते हैं। तो इसका बस एक ही आंसर होगा ए। आभूषण ये मत समझ के कर देना कि महिलाएं पहनती हैं, तो नहीं, उस समय सभी पहनते थे। सो ऑप्शन नंबर वन। प्रारंभिक काल से शुरू करके आरोही क्रम में निम्न को सजाओ। अब इनको स्टार्टिंग से असेंडिंग ऑर्डर में आपको सजाना है। वेदों की रचना की शुरुआत, महापाषाणों के निर्माण की शुरुआत, इनाम गांव में कृषकों का निवास, और एक हो गया हमारा चरक। एक भी पता होगा आराम से निकाल लोगे। बताइए इसका राइट आंसर। देखो पहले तो ए आएगा क्योंकि वेदों की रचना की शुरुआत, तो जहां जहां पे ए है वही हमारा होना चाहिए। यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है। देखा आपने कितना आसान है। ए बी सी डी ये अपने क्रम में ही लिखा हुआ है। वेदों की रचना की शुरुआत, then महापाषाण के निर्माण की शुरुआत, इनाम गांव में कृषकों का निवास एंड चरक। तो ए बी सी डी ये क्रम सही है। अर्लीस्ट पीरियड स्टार्टिंग से आपको क्रम में लगाना था, तो हम जाएंगे पहले के साथ। इसमें तो बहुत ही कम मेहनत लगी है। Arrange the following in descending order, मतलब आपको बैकवर्ड से लगाना है, उल्टे से निम्न को सजाएं, ठीक है, असेंडिंग नहीं डिसेंडिंग। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखो लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहत सिक्के, उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत, अरिकामेडु पतन में बसना, संगम साहित्य की रचना की शुरुआत, याद रखिएगा आपको बैकवर्ड से, starting from the recent period, यहां से लगाना है, हाल के काल से शुरू करके, मतलब अभी जैसे कि होता है ना कि अभी से लेकर लास्ट तक, ऐसे आपको बताना है इसको। तो जिसने पढ़ा होगा वो आराम से कर लेगा। तो इसमें हमारा सबसे पहले सी आएगा, अरिकामेडु पतन में बसना, तो सी देखते हैं, ये ये खत्म हो जाएगा। सी के बाद से आपका क्या आएगा, संगम साहित्य की रचना की शुरुआत, सी के बाद डी आएगा, तो सभी में है, सी डी सभी में है, देख सकते हो आप, इन दोनों में ही है, तो हमें तीसरा ऑप्शन भी सेलेक्ट करना होगा। Then यहाँ पर आप देखिए उसके बाद से लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहत सिक्के, मतलब increase in the use of iron cities, punch marked coins, तो सी डी ए तीसरा हो जाएगा। एंड then आपका लास्ट में आ जाएगा उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत। तो ये starting from the recent periods, ठीक है, इस तरीके से हमने इसको अरेंज कर दिया डिसेंडिंग ऑर्डर में, बैकवर्ड। तो option number third will be right. 48 देखिए, दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, आपको बताना है इसमें क्या सही है। चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे। चोल कांस्य प्रतिमाएं देवी देवताओं की थी, पर कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी थी। तो इसमें से कौन सा होगा, क्या दोनों सही है? यस, दोनों सही है, बट ये जो इसके बारे में एक्सप्लेन एक्सप्लेन कर रहा है ना, आ, मतलब ए का जो एक्सप्लेनेशन है बी, वो सही नहीं है। बाकी दोनों सही है कि चोल मंदिर जो है वो धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन का केंद्र था, और यहाँ पर आपको पता है ब्रॉन्ज इमेजेस हमको जो है मिले हुए हैं देवताओं की, पर कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी थी, ये भी बात सही है, बट ये इसका सही एक्सप्लेनेशन नहीं है। ए का सही स्पष्टीकरण जो है वो बी नहीं है, बाकी सब सही है। <clears throat> तो हम जाएंगे फोर के साथ। देखिए 49 दिल्ली में आ गए हम, दिल्ली के सुल्तान के बारे में, और यहाँ से तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। देखो इन्होंने हर एक टॉपिक्स को जो है ना टच किया, ऐसा नहीं है कि इन्होंने बस सिक्स से पूछा है, सेवन एनसीईआरटी नहीं, इन्होंने पूरी ही एनसीईआरटी से क्वेश्चन पूछा है। तो जैसा कि आप देख सकते हो इसमें लिखा हुआ है कि दिल्ली के सुल्तानों के समय तवारीख के लेखकों ने जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह दी। और बी में लिखा हुआ है कि उनके विचारों से सारे लोग सहमत होते थे। तो क्या इसमें से कौन सा सही है बताइए? ए सही है बट ये बी गलत है, सभी लोग सहमत नहीं होते थे, इसने लिख दिया कि सभी सहमत होते थे, केवल ए हमारा सही है। तो हम जाएंगे वन के साथ, A is true but B is false. Fifty देखिए, रजिया ने अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया। और ये मुझे ऐसा लगता है कि रजिया सुल्तान से क्वेश्चन ना आए, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है, और ये एकदम गलत है। उसने कभी ऐसा नहीं किया कि पुरुषों जैसा लिखकर उसने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया, ये गलत है। तवारीख के लेखकों ने सामाजिक तथा लिंग भेद को आधार बनाकर यह तर्क दिया कि पुरुष स्त्रियों की तुलना में श्रेष्ठ होते हैं। तो आप बताइए, जी हाँ, बी वाला सही है कि इसमें पुरुष को जो है ज़्यादा मतलब इस कंपेयर किया गया है स्त्रियों से कि उनकी तुलना में ज़्यादा श्रेष्ठ होते हैं, और इसमें आधार बनाया है सामाजिक तथा लिंग भेद को। तो ये हमारा बी वाला सही है बट ए नहीं सही है, तो हम जाएंगे दूसरे के साथ। 51 देखते हैं, ए और बी दिया हुआ है। अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने सुलह कुल के विचार के शासन का सिद्धांत बनाया और विभिन्न धर्मों से जुड़े हुए व्यक्तियों के साथ विचार विमर्श से अकबर की समझ बनी कि जो विद्वान धार्मिक रीति और मतांतता पर बल देते हैं वे अक्सर कट्टर होते हैं। तो आप बताइए इसमें से कौन सा सही है? एकदम सही है, दोनों ही सही है। और ये सुलह कुल तो बहुत बार पूछा हुआ है कि ये किसने, किसका सिद्धांत था, तो ये तीनों ने ही इस विचार के शासन का सिद्धांत बनाया था, अकबर, जहांगीर और जो है शाहजहां। और इन्हें ऐसा लगता था कि जो रिलीजियस स्कॉलर्स होते हैं ना, वो क्या होते हैं कि जैसे लिखा हुआ है कि who emphasize rituals and dogmas were often bigots, जो इस पे बल देते हैं वो अक्सर कट्टर होते हैं। तो ये दोनों ही बातें सही हैं और कारण भी यही है। तो हम जाएंगे तीसरे के साथ, both A and B are true, B is the reason for a A, तो हमारा तीसरा हो जाएगा। 52 देखिए, दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में श्रेणीबद्ध समाज ज़्यादा सरल हो गया और बी लिखा हुआ है कि जनजातीय समाज कई असमान वर्गों में विभाजित नहीं था। तो इसमें से कौन सा सही होगा? देखिए ए तो गलत है बट बी हमारा सही है। मतलब दिल्ली के जो सुल्तान थे और मुगल के काल में श्रेणी मतलब हायरार्की, हायरार्की नहीं थी, श्रेणीबद्ध समाज ज़्यादा सरल हो गया था, ये बात गलत है। बी सही है कि जो ट्राइबल सोसाइटीज़ थे वो were not divided into numerous unequal classes, तो ये वाला हमारा सही है। तो 52 का केवल हमारा बी सही है, तो इसमें हमारा हो जाएगा दूसरा, क्योंकि ये तो गलत है, बी सही है। चलिए, अभी रिसेंट में हमने बहादुर शाह जफर के बारे में पढ़ा था हिस्ट्री में, और लास्ट वाले चैप्टर में भी आपने देखा होगा क्लास एट की सेवन चैप्टर में भी कि हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ा था, तो I think ये आपको रिवीजन भी होगा इसका अच्छे से। देखो, बहादुर शाह जफर ने मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया। बहादुर शाह जफर के अठारह सौ सत्तावन के बगावत को अपना समर्थन देने के फैसले ने स्थिति रातों रात पीड़ित बगावतियों के पक्ष में बदल दी। अब बताइए, जी हाँ, दोनों की दोनों बातें सही हैं, ए एंड बी। हमने काफ़ी डिटेल में पढ़ा था ना कि तभी तो अंग्रेजों को भी लगा कि ये जो नेता, इनको नेता घोषित कर दिया था। वो जो हमारा मेरठ से बैरकपुर, मेरठ से जो स्टार्ट हुआ था, फिर वहाँ के लोग दिल्ली आए, फिर इनको इन्होंने अपना, ये बूढ़े भी थे, इनको अपना नेता घोषित कर दिया। फिर वहाँ से जो मुगल थे, जो भी बादशाह थे, उनको थोड़ी सी हिम्मत आई कि चलो ठीक है, अब हमें अपना शासन मिल सकता है। पूरी स्टोरी हमने पढ़ी ही थी, तो दोनों बातें सही हैं, A and B are true and B जो है एंश्योर कर रहा है because of A.
तो तीसरा हमारा हो जाएगा। चलिए, औपनिवेशिक काल भी हमने अभी रिसेंट में ही पढ़ा है और वहीं से क्वेश्चन पूछा हुआ है कि औपनिवेशिक काल के दौरान महिलाएं जाति एवं सुधार के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विकल्प गलत है। याद रखना, गलत पूछा हुआ है। तो पंडिता रमाबाई ने पूना में एक विधवा गृह की स्थापना की थी, एकदम सही है। प्राचीन ग्रंथों के ज्ञान से सुधारकों को नए कानून बनवाने में मदद मिली। हमने देखा जब राजा राम मोहन राय हो गए, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये लोग अपनी बात मनवाने के लिए क्या करते थे, प्राचीन ग्रंथों का सहारा लेते थे लोगों को समझाने के लिए। विद्यासागर ने आपने देखा होगा विधवा विवाह का सुझाव दिया था, ये भी बात सही है। प्रार्थना समाज ने केवल हिंदू ग्रंथों पर, ये जो केवल वर्ड होता है ना, ये कहीं ना कहीं आपके लिए एक मतलब हिंट के तौर पे है कि केवल वाले वर्ड सही नहीं होते हैं। तो केवल हिंदू ग्रंथों पर विचार विमर्श किया, ये बात गलत है और गलत पूछा है तो हमारा यही सही हो जाएगा। चलिए, तेलंगाना से क्वेश्चन आया है, तेलंगाना राज्य पहले भारत के किस राज्य का हिस्सा था? ये तो मुझे ऐसा लगता है कि एकदम से हलवा टाइप का क्वेश्चन है। आंध्र प्रदेश, बहुत ही आसान है। और आप मुझे बताओ तेलंगाना में जो अभी चुनाव हुआ था तो उसमें सीएम मुख्यमंत्री कौन है, ये भी आप मुझे ज़रूर बताना। हो गया 55 का 4। 56 देखिए, निम्न कथनों पर ध्यान दो और लोकतंत्र में संचार माध्यम। अभी हमने पॉलिटी में संचार माध्यम पूरा एक चैप्टर ही पढ़ा था, जहां पे मैंने आपको बताया था कि यहाँ से क्वेश्चन आएगा, भले से आसान हो, देखो वहीं पूछा हुआ है। तो उसके बारे में सही भूमिका का आपको चयन करना है। तो चलो देख लेते हैं। देखिए, इसे समाचार के माध्यम से नागरिकों को सूचना पहुंचानी चाहिए। समाचार के माध्यम से, ऑब्वियस ही बात है, न्यूज़पेपर के माध्यम से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड होती है। और इसे विज्ञापक के दृष्टिकोण को समाचार कार्यक्रमों के माध्यम से देनी चाहिए। मतलब it's it should provide the point of view of the advertiser, मतलब एडवर्टाइजर के के थ्रू, एडवर्टाइजर का जो दृष्टिकोण है उसके माध्यम से देनी चाहिए। क्या ये है संचार माध्यम की सही भूमिका? आप मुझे बताओ। ये तो बिल्कुल भी नहीं ना, विज्ञापन के दृष्टिकोण से थोड़ी ना, हमें तो इन्फॉर्मेशन पहुंचानी है, तो ये नहीं होगा। और इस इस पे डिस्कस होना चाहिए the views of all sections, इसे हर दृष्टिकोण की चर्चा करनी चाहिए। तो ये बात सही है, ए एंड सी, तीसरे के साथ जाएंगे। चलिए, अब जेंडर स्टीरियोटाइप से क्वेश्चन आया है। निम्न में से कौन सा विज्ञापन रूढ़िवादी मतलब जेंडर स्टीरियोटाइप का उदाहरण नहीं है? तो इसका मतलब जो इसको चुनौती दे रहा होगा, तो पॉजिटिव वाला आंसर ढूंढना, क्योंकि जेंडर स्टीरियोटाइप का उदाहरण नहीं है ये बोला है। तो स्पोर्ट्स जूते के विज्ञापन में एक लड़की फुटबॉल खेलती हुई, यही इसका राइट आंसर है, क्योंकि आपने देखा होगा स्पोर्ट्स जूते के जो एडवर्टीजमेंट होते हैं उसमें लड़की का नहीं, हमेशा लड़के का फोटो रहता है। और तो अगर लड़का का फोटो है इसका मतलब ये रूढ़िवादी सोच है, बट ये तो इसको चुनौती दे रहा है कि स्पोर्ट्स जूते के विज्ञापन में एक लड़की की फोटो है जो कि फुटबॉल खेल रही है, तो ये बात सही है और ये इसका उदाहरण नहीं है जेंडर स्टीरियोटाइप का। और हमसे सही वाला पूछा है तो हमारा यही हो जाएगा। बाकी नीचे का देख लेते हैं। चाय के विज्ञापन में एक माँ का सुबह चाय बनाना, ये तो चुनौती दे ही नहीं रहा है। हाँ, माँ की जगह पे अगर पिता लिखा होता तो हो सकता है। लिपस्टिक के विज्ञापन में एक महिला का मेकअप करना, महिला की जगह पे पुरुष होता तो हो सकता है। गाड़ी के विज्ञापन में एक महिला को पति द्वारा ऑफिस छोड़ा जाना, a woman being dropped by her husband to office, मतलब कि एक हस्बैंड वो अपनी बीवी को, वाइफ को छोड़ने जा रहा है दफ्तर, तो अगर यहाँ पर ऐसा होता है कि हस्बैंड जा रहा है ऑफिस और वाइफ उसको छोड़ने जा रही है, देन ये चुनौती दे रहा होता, तो आप समझ सकते हो कि इसमें से एक ही आंसर होगा बेस्ट, वो हमारा पहला, ठीक है। 58 देखिए, लिखा है कि ए और बी जो है लक्षण के आधार पर आपको महाद्वीप की पहचान करनी है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसी से पहचान हो जाएगा। सबसे छोटा महाद्वीप आप सभी को पता होना चाहिए कि सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है, जो कि पूरी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। बहुत आसान है। और ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है, इसको हम आइसलैंड कॉन्टिनेंट बोलते हैं, इसे द्वीपी महाद्वीप भी कहा जाता है। दूसरा 59 देखिए, सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर हो जाते हैं क्या होता है बताइए। जैसे जैसे आप दूर होगे तो ग्रहों के द्वारा सूर्य के चारों ओर मान लो कि ये सूर्य है, तो उनके जो ग्रहों के द्वारा जो सूर्य के चारों परिक्रमण करने की जो अवधि है ना वो बढ़ती जाती है। जैसे जैसे सौर मंडल से हम सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं तो time taken by planet to complete one orbit, मतलब ऑब्वियस ही बात है दूर जाने पे उनको टाइम ज़्यादा लगेगा ना, अराउंड द सन इंक्रीजेज, वो बढ़ता जाता है, तो पहला हो जाएगा। बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि घटेगा तो नहीं, ना ही घट घटता नहीं है, बस इतना याद रखना बढ़ता है जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं, तो पहला हो जाएगा। कल्पना करें यदि पृथ्वी अपनी कक्षीय समतल की ओर नहीं झुकी हो तो, imagine if the earth is not inclined towards the planet of its orbit, then क्या होगा अगर वो नहीं झुके। इमेजिन करना है कि ना झुकी हो तो क्या होगा, चलो देखते हैं। The circle of illumination will match with longitudinal lines, क्या ये होगा? प्रदीप्ति वृत्त और देशांतर रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती, यस, जब झुका नहीं रहेगा तो मिल जाएंगी। दूर uh, लिखा हुआ है कि प्रदीप्ति वृत्त और अक्षांशीय रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती। देखिए यहाँ पर एक चीज़ का माइनर डिफरेंस है, कई बार जल्दीबाजी में गलत हो जाता है, जैसे अभी मैंने बोला कि प्रदीप्ति वृत्त और देशांतर रेखाएं, और यहाँ पर देशांतर की जगह बस अक्षांशीय रेखा लिख दिया है, अक्षांशीय नहीं, जो illumination will match with longitudinal not latitudinal, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल के साथ वो जो है मिल जाती, तो ये हमारा सही है, बी नहीं हो सकता है। और उसके बाद से लिखा है किसी क्षेत्र विशेष में कोई मौसमी परिवर्तन ही नहीं होता। अब मान लो एक साइड झुका हुआ है, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है परिवर्तन नहीं होगा दूसरी जगह पे, तो ये भी होगा। किसी क्षेत्र विशेष में ज़्यादा मौसमी नहीं, या तो होगा या नहीं होगा। अब इसमें कॉन्ट्राडिक्ट डाल दिया, एक में लिखा है कि ज़्यादा परिवर्तन होता, इसमें नहीं होता। अब आप मुझे बताओ एक साइड वो झुक गया है तो क्या दूसरी जगह पे मौसम परिवर्तन होगा? नहीं होगा, इसीलिए आपका ए एंड सी।
पहला, ठीक है। तो हमने देखो 27 मिनट में टोटल 30 क्वेश्चन कर लिए, सोचिए कितनी फास्ट तरीके से। आप मुझे बताओ 30 में से आपको कितना मिला है, और बाकी जो है हम ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहेंगे। 30 में से आप मुझे बस बताना कि आज आपको कितना स्कोर किया है और आपने एनसीईआरटी पढ़ी, आपको उसका कितना फ़ायदा दिख रहा है। रिवीजन करेंगे तभी फ़ायदा होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। डेली आपको ऐसे ही क्वेश्चंस मिलते रहेंगे हमारे चैनल से, ताकि आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का भी रिवीजन होता रहे एंड आप एनसीईआरटी को जरूर रिवाइज करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.